Sports bulletin. पुरुष वनडे विश्व कप, न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को एक सौ उनचास रन से हराया। यहाँ के एम ए चिदम्बरम स्टेडियम में बुधवार को खेले गए आईसीसी पुरुष क्रिकेट विश्व कप मैच में टॉम लैथम और ग्लेन फिलिप्स के अर्धशतकों के बाद मिशेल सेंटनर और लॉकी फर्ग्यूसन की शानदार गेंदबाजी के दम पर न्यूजीलैंड ने अफगानिस्तान को एक सौ उनचास रन से हरा दिया। पहले बल्लेबाजी करते हुए न्यूजीलैंड एक सौ दस बटा चार पर मुश्किल में था, जब तीन विकेट जल्दी गिरने से ठोस शुरुआत पटरी से उतर गई, लेकिन ग्लेन फिलिप्स इकहत्तर और टॉम लैथम अड़सठ ने 144 रन की साझेदारी की और अफगानिस्तान के कुछ खराब क्षेत्ररक्षण की मदद से न्यूजीलैंड को दो सौ अट्ठासी से छह के चुनौतीपूर्ण स्कोर तक पहुंचने में मदद की। आईसीसी की रिपोर्ट के अनुसार अफगानिस्तान के कप्तान हशमतुल्लाह शाहिदी ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी करने का फैसला किया और उनकी टीम ने एक शुरुआती मौका गंवा दिया, जब will young को फजलहक फारूकी की गेंद पर आउट कर दिया गया, जो कि कई लोगों द्वारा गंवाया गया पहला मौका था। टॉमी पॉल ने मैकेंजी मैकडोनाल्ड को चौंकाया, रूड जापान ओपन के प्रीक्वार्टर में हारे। अमेरिकी टेनिस खिलाड़ी टॉमी पॉल ने बुधवार को जापान ओपन एटीपी 500 इवेंट में हमवतन मैकेंजी मैकडोनाल्ड को 6 से 4, 6 से 2 से हराकर सीजन के अपने नौवें और हार्ड कोर्ट पर छठे क्वार्टर फाइनल में पहुंच गए। यह पॉल की सीजन की उनतालीसवीं जीत थी, जिससे उनकी एटीपी फाइनल्स क्वालिफिकेशन की उम्मीदें भी बढ़ गई हैं। 26 वर्षीय अमेरिकी ने छियासी मिनट के संघर्ष के दौरान अपनी सर्विस पर मजबूत प्रदर्शन किया और अपनी पहली सर्विस पर 22 में से 21 अंक जीते। एटीपी टूर की रिपोर्ट के अनुसार पांचवें वरीय को ब्रेक पॉइंट का सामना नहीं करना पड़ा। सीजन के अपने पहले खिताब के लिए प्रतिस्पर्धा करते हुए पॉल क्वार्टर फाइनल में बेन शेल्टन या जॉर्डन थॉम्पसन से भिड़ेंगे। वह ATP live race to Turin में होलगर रून से 515 अंक पीछे बारहवें स्थान पर है। वर्ल्ड कप में फ्लॉप शो के बीच इंग्लिश टीम को मिला मैकुलम का साथ। ब्रेंडन मैकुलम ने विश्व कप में इंग्लैंड की खराब शुरुआत के बाद वापसी करने की क्षमता पर भरोसा जताया है। अपने शुरुआती तीन मैचों में दो हार झेलने के बावजूद मैकुलम का मानना है कि जोस बटलर की टीम के पास टूर्नामेंट में बने रहने के लिए पर्याप्त समय है। टूर्नामेंट के शुरुआती मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ नौ विकेट की हार के साथ इंग्लैंड के विश्व कप 2023 अभियान की शुरुआत खराब रही और इसके बाद बांग्लादेश पर एक सौ सैंतीस रन की बड़ी जीत जरूर हुई।
लेकिन फिर पिछले रविवार को अफगानिस्तान से उनहत्तर रनों की करारी हार ने मौजूदा चैंपियन को बड़ा झटका दिया है। टूर्नामेंट में शुरुआती असफलता के बावजूद मैकुलम ने माना कि इंग्लैंड टीम में टूर्नामेंट में।